काई सबीसी से मॉर्निंग क्लासेश की तरफ से आप सभी को गूड मॉर्निंग तो कैसे हैं आप सभी मुझे उमिद है कि आप लोग भी बहुत अच्छे होंगे तो देखिए हम लोग को बहुत दीनों की इंतजार के बाद आज हम लोग चलो कर रहे हैं क्लास 9 में क्लास 9 से हम लोग चलेंगे एक ड्रक्ति केवलाल ड्रक्ति क arrange हम लोग को अगर कमप्लीट हो जाता हैं लेकर उसके बाद भारती यहे जो भी निभय हो उए उस परकार से हम लोग रियलनमर पहला चैप्टरा ही हम लोग कहा वास्तेवीक और मोन घ्राहाнов नहीं है जिसको चैनल करेंगे कुम कुछ ऐसे बैट्स जालो करें कोई कुछ कि इस लिए पता कि च्छा Message है कि इसे की तरह चालू करें तो समझना बहुत जपीन होता है तो इसलियए हमने क्याव कि इस real number को याने कि संख्या को ही recording एक छोटी छोटी हारेख zero level से ही इसको start उठा लिए हैं । कि इस zero level से आईधी हम लोग तीन-चार वीडियो में देख लेते हैं तो पूरी संख्या की एभरती जर Unless कारी ही हो संख्या हो गया हमारा अंक हो गया सबसे पहले तो छोटी मूल सब्सक्राव में सबसे मुले बात है क्या वह हैं अंक क्या होता वंटा है हमारा यह संख्यांक बनता है इसी प्रकास से हमारा संख्यां के बाद संख्या नाम होता है उसी तरह से हमारा नोटेशन इस तरह से होता है और प्राकित संख्या होती है पूर्ण संख्या होती है उसके बाद हम लोग होते हैं वास्ट्विक संख्या उसके बाद आ हैं हम लोग रियल नमर को अगले पार्ट में डोड़ देते हैं इस तरह से हम पूरी एक्षिक कटेगरिया हम लोग इसको समझेंगे तो कि शीते रहें और समझते रहें यह स्वाइब करता हैं कि अंक के बाड़े में देखिये अंक हमारा होता क्या है उसको कैसे define करते हैं तो देखिए हम लोग ने एक definition लिख लिए है ताकि definition लिखने का main purpose होता है कि अगर हम लोग definition को अच्छी तरह से लिख लेते हैं तो आप लोग भी अपने अपने notebook में अच्छी तरह से note कर लेंगे और उसको आयाद भी करके अच्छी तरह से समाझ भी सकते हैं इसलिए हम लोग क्या करते हैं इस definition को अच्छी तरह से पर लिख लेते हैं उसके बाद अच्छी तरह से इसको समाझ भी लिया करते हैं तो देखें इसमें क्या बोला गया अंक सबसे पहले हम लोग उठाए हैं अंक को अंक होता क्या है अंक किस प्रकार से होता है क्या होता है कितने होते हैं उसको हम लोग देख लेते हैं देखें अंक जो हमारा होता है डिजिट जिसको बोलते हैं क्या डिजिट बोलते हैं देखें क्या बोलागा है किसी संख्या को निरुपित करने के लिए किसी भी कौन से हैं हम लोग पहले देखें कि किया वोला गया है इक किसी संक्या के निरुपित करने के एक कोई संक्या लीजिए डिजीए दस लीजिए लिजिए तिस लीजिए यह 1250 लीजिए यह 161660 लीजिए 16,585 या कोई भी नंबर आप उठाएं तो उस नंबर में क्या होगा केवल 10 संकेत के ही अरसकता पर होगी 10 संकेत के अलावा कोई भी अंक नहीं होता है जैसे बात करते हैं हम लोग इसमें कौन-कौन से होते हैं 10 संकेत कौन-कौन से होते हैं तब पहला हमारा होता है जीरो उसक तो देखिया हमारा ढूरा संकेत कितने हुआ कितने हैं एक और जिस एक हैlen अछ। हम लोग लिखेंगे होगा तो वो कौन कंसे होंगे तो पहला होगा हमारा 0 एक दो तीन चार पांच छे सात आर्थ निए एक से लेखे नौक के बीच के अंकों को लिख करके किसी ही संख्या को लिखा जाता है ईब बात करbij किय से मालने हम लुग नाइन लिखे तो नंने कहो गया तो एक Trans sciences कह हो गया इस तो 10 टे वान और जिरू लिखते रहें Southern Oswald जोंजी है तो 5 झोंजी जिरू लिखते हैं 50 लिखते हैं 5 जेthese पाँज है इसमें भी है पांच और 0 है तो 1 अहीं है 0 कोई विखें है जैसे हम लोग फिसक्त करते लिख दिए तो 276 और 9 है देखी हाफ इसे है और 9 है लूब दुनिया के कोई विख्या लेंगे वो क्या होगा हमारा इन ही संकेतों में से ही होगा यह जो हमारा क्या है यह जो अंक्त के रुप में लिखे हैं इसको पहले हम लोग क्या लिखते हैं संकेत के द्वारा ही समझेते हैं तो जितने भी संखेत हैं, वो कितने हैं, दस होते हैं संकेत, और इन दस संकेतों कहीं अधार पर सламति संख्याओं को लिखा जाता है, अब दूसर कर्ण में बात करते हैं किस संख्यान का नम्रल, नम्रल क्या होता हैं, उसको थुरा हम लोग देख लेते हैं, तो क्या बekingला है नम्रल में किसी संख्या को नुरुपित करने वाले किसी संख्या को नुरुपित करने वाले अंकों के समूँ को क्या कहते हैं संख्यां करते हैं अब इसमें बात करते हैं एक्जामपन में क्या वला है किसी संख्या को नुरुपित करने वाली किसी संख्या को नुरुपित करने अंखों के संमुग जो होगा है यह हमारा जितना भी अंक है एक से लिए से लिक दश्क जिटना भी अंक है कितना है दस संकेथ है इन दस संकेथ के समूहों को हम क्या कहेंगे नवरल बात कर एक जामपल में तो एक दो तीन चार पांच ऐसे इस परकास से समुझ में लिख देते क्या हुआ हमारा नम्रल हो गया इसको अगर पढ़ें तो बोलें कितने हैं यह हो गया हम लोग का बारा हज़र हम लोग लिख दें 2478 हो जागा इसे परकास इसे तो अगर देखे किसी भी आंक की शुरुआ कि सब्सक्रा की सब्सक्राइब तो उस जीरो का वहलू नहीं रहता है इसली हम लोग सुरुआ करेंगे एक दो तीन चार पांच छे साथ आठ ऐसे बात करते हैं तो हम लोग कितना हो जाएगा इस प्रकास से हमारा जो भी संख्या होगा जैसे मालने इसको देखते हैं तो इकाइन दाएं से करहा हजार दस्जर लाग दसलग क्रोड यानिकि एक करोड़ प्रकास लाग पैट करने वाली किसी संख्या को नुरुपित करने वाली अंकू के समूव को संख्यांक करते हैं अब जो हमारा संख्यांक या संख्या संक्यांक या संख्या दोनों का आर्थ क्या होता है तो समान ही होता है समान ही होता है अर्थ हर्थ संख्यांकन संख्यांकन या संख्यांकन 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 या संख्या का दोनों का अर्थ क्या होगा समान होता है या इस संख्या नम्रल को भी नंबर भी बोल सकते हैं या नम्र इन दोनों को क्या बलंगे एक दूसरे के नाम कहीं पर है या तो इसे नम्रल बोलिए या तो नंबर बोलिए तो यह इस परकास हम लोगों हो गया क्या संख्या कैश होता है किस प्रखास को क्या होगा संख्या है उसके लिए लेते हैं तो चली हमारे क्लास 9 के स्टेंडर के जो कंप्लेक््थ संख्या को यह लिखता है तो कंप्लेक्स नमय से यह हुटत आ क्रेंगे बेंगे किलास इलैवन प्रॉट क्रेंगे सामिसर संख्या को अच्छी से अच्छी तरह से इस के वाल जी जो हमारे Komplex नमर है उसका एक चयांक्स क Zarichi हमलोगं का दियरा रहता है क्लास्पण 10 इम क्लास बन रेंख में और बात करेंगे मिलती है तो एक मिलती है हम लोग का रियल नंबर दूसरा मिलते है इमेजनरी नंबर बोलने कार्थ है कि वैस्टिक संख्या और इमेजनरी मतलब कि काल्पनिक संख्या अब रियल नंबर तो हम लोग जानते है रियल नंबर क्या है रियल नंबर के अंतरगात अगर इसको देख सामने खरे होकर के आप देखते हैं तो उसके अंदर एक दुनिया दिखाई देती है लेकिन हम लोग उसके क्या करते हैं एक देख सकते हैं और क्या कर सकते हैं उसको रिलाइज कर सकते हैं कि उसके पीछे भी एक दुनिया है लेकिन हम लोग क्या करते हैं उसमें इंट्री नही लेकिन वे प्रब्लम हम लोग को आखर दूर हुगा कितना क्लास् सल्पर निकाल लिए तो यह प्रब्लम हम लोग को इमाय। सब्सक्राइब derived- अब इसके बाद जो हमारी होती है तो में परिमे सउंख्या का अंत्रगार्थ हम लोग लेते हैं संख और तीसरा हम लोग आता है पूर्ण संख्या क्या होती है और तीसरा हम लोग होता है थाड में ह Rat Annoy-t Zar CT हम लोग होता है यह फ्राकित संख्या है प्राइम संख्या या अभाज संख्या उसको भी बोला जाता है रूट भी अधितार लोग इसके नाम से भी जानते हैं और दूसरा जो हमारा लगा होता है क्या होता है इसके बाद देखेंगे हम लोग इस फिरकास ने होगी पहला होगी को प्राइम नमबर को फ्राइम संख्याएं और ब不到 हैं दुषरा का हम लोग करता है र precisely नमबर रिले टेवली नमबर का होता है कि मुवर कि और संख्याएं है कि इनक हो कि उसमें होगी कौन से से क्यों होगी तो हमारी अभाज संख्य के मोगे तो इस संभी को एक एक हम लोग क्या करेंगे के साथ एक युदहारन के साथ 2425 ऑचीता से करेंगे उसको अच्छी तरह से देखेंगे और पॉड़ी पूंणुरूप से इसको भी संजेंगे तो आप लोग इसे अपने नोट्बूक में इस चार्ट को अची तो नोट कर लिजे कि हम लोग आगे जाकर पढ़ना क्या है तो देखिए हम लोग इसके बाद पढ़ाएंगे हम लोग यह हो जाएगा और यह तो बात की बात है कब तक हम लोग इसमें फॉस्ट रख रख यह फोड़ नंबर इंटीचर इन तीनों का बारे में हम लोग पढ़ेंगे है अच्छली हम लोग आते हैं हर एक टौपिक क्या होता है कि गेंती में परित होने वाली संख्याइं कि इंती में परिक्त होने वाली जो भी जितने भी सारी संख्याएं होती है वह हमारी क्या होती है नेश्रल नमर का लाती है नेश्रल नमर के नाम से जानते हैं जितनी भी सारी संख्याएं हमारे जो जितनी भी हम लोग संख्याएं के बारे में सोच सकते हैं गिंति कर सकते हैं कि काउंट कर सकते हैं संख्या को वह हमारे कितन सवी नेक्रापक ड्रक्रांद कर चाहते हैं अब बात करता है तो निजिपर्ण को क्वश्चत कि लिए टेट्ल के टाहें तो प्रयों को समुच्चे को समूच्य एक हमलों का समुच्य डिक कलेक्षन क्वध चाहता है यानि कि समाय का वह लाता है यानिकि जितने भी सारी खठाप कर दे यसको एक श॥का नाम दे जैसे कि मेला की रूप में मिल करसा हम ऊबेकर से फेव हुदे हैं इस परकार से हमलों करते हुआ जैसे कि अगर से बात करें सिंपल से बात करें जैसे कि अंगूर का गुच्हा क्वाल देश साडी होगék आख और गुच्छे के रूप में जुटा रहता कि यह बात करना होता है तो पहले ही हम लोग यह गरता है इंशे सीर्य के होता है इकोल टू क्या हो जाए लोग का इंफिनेट इंफिनाइट टक चला जाएगा अब बात करते हैं इसका संख्या रेखा अगर बात करते हैं इसको संख्या रेखा पर तो कैसे होगा हम लोग का यह हो जाएगा कि पहरे नंबर लाइन खीच लेंगे अब करते हैं इसमें एक कहीं भी जीरो लेलते हैं यहां पर जीरो होगा जिसको माल लेते हैं यह हमारा ओंपॉइंट हो गया अब जीरो हो गया तो देखें अब कितने अभी भी कितने लोगों काण्फ्यूज होगा की जीरो और ओ में कैसे थुरा भी अंतर नहीं परता चलता है तो हम लोग हम आपको बता दें कि जीरो और ओ में क्या अंतर होता है देखिए जीरो को हम लोग क्या होता है दम फूली क्या गोल पारता है ऐसे होता है जीरो हम लोग का लेकिन अगर बात करें यह सौरी जो ओ होता है हम लोगा क्या होता है एकदाम होला का होता है लेकिन अगर start कि जीरो वे थोड़ा लंब वद ये कि त्सकों होता है यानि कि जभी जी उन्गें दो मनें थो अइसे लंब करके लेंगे तो मोड़ा कि दो वो कि मैं आ जाएगा तो यह हमारा क्या हो गया जीरो हो अब बात करते हैं इसके आगे तो यहापर यहापर हो जगा हनका एक होता है 1, 2, 3, 4 , 5, 6, 7, 8, 9, ऐसे करते हुग है हमने लोग आगे की तरह प्लस % की तरह पर जाएंगे और यह हमारा होगा एक दो तीन चार पांज यह इन यस दू सहो हो गए इसप्रकास हो जाएगा नांबर होगा वह हम लिए और चिला जाएगा-अगे और इस प्रकासर जो हमारी जीरों के कि जो और इसमें एक और खास बात होती है नंबर लाइंग में इनके पीच के दूरी को क्या रहता है समान रहता है इसको एवन ने मान ले इसको एटू मान ले इसको एसको एसको गगी आप दूर्यां और इसके दूर्यां के बराबर होगी तो आप बलेगे कि एवन पराबर हो जाएका अंटा अब देखिए हमाला करते हैं कि पूर्न संख्याएं हमारी होती क्या है कि प्राकित सभी प्राकित संख्याओं के संग्रह संख्याओं के संग्रह में सुन ये को सामिल कर देने से प्राप्त संख्याओं हमारी क्या होती है पुर्ण संख्याओं को किसे सुझ गयता है तक पुर्ण संख्याओं को बारा लेटर मांद अता है उसको संकेति को रूप में दे दिए उसका नमकरन कर दिया जाता है इसका जो नमकरन होगा इसी लेटर के वाड़ हो गया देखे इसमें। यूद्लू होता है कंडिरे हें इसे को भी केतर डेये से लगने है तो अगर बात किया कि है कि डिधसने चाहिए सब्सक्राइब करेंगे उसके बाद होगा उसको लिखते चला जाएंगे तो मारे कि हमारे जो भी हो पूर्ण संख्यायों हो जाएगी जैसे बात करते हैं तो तरह आगे तरह चला चला गया है अब बात करते हैं इसकी संख्यार रिखाएं तो संख्यार हमारा क्या हो जाएगा वह होगा कुछ इस प्रकार से हो जाएगा ऐसे हम लोग संख्यार का पार देंगे ऐसे हो लोगा यह हो जाएगा मैनेस इंफितिव की तरह यह हो जाएगा फिलस इंफितिव की तरह और वीच्म पार लेते हैं लोग एक जीरो जिसका और इजिन पॉइंट यह है अब बात करते हैं 12345 और यह हो जाएगा जो होल नमर होगा वो सब्सक्राइब यहाँ से होका हर इसको आगे तरफ आगे की तरफ अनन्ज तक हम लोग चलते क्छला जाएगा वह जितनी भी सारे संख्या होगी हम लोग क्या होगी हो नमर के अंतरगत आएगी तो आप लोग इसे अपने नोट-बूक में नोट किजिए तब तक चलते हैं अगले कंसेप्ट में हम लोग बात करेंगे टॉपिक जो होगा हम लगते होगा इंटीजर होगा यानिकि पुर्णांग होगा पुर्णांग किसे कहते हैं आज ये उसको हम लोग देखते हैं देखें बलगा गया यदि मैंने कि प्राकित संख संख्याओं को संग्रा में जीड़ो और फूनाग जीड़ो और रिनातमक संख्यां सामिल करने से प्राप संख्याओं पूर्णांग कहा लाती है अब उसकना बोला गए कि सभी पूर्णांग के समूचिएों को क्या आई तथा जैड़ से सूचित किया जाता है अगर बात करें एक्जाम्पल पर तो इस तरह से हमारा हो जाएगा एक्जाम्पल में हैं अगर बात करें हम लोग साँ कर segundos के अगर हम लोग देखना चाहें संख्याऊर कि नमबर लाइन संख्यारी शोरिछ नमबर कि लाइन ख्यार और देखना चाहें इसको क्या करेंगे इस में एक- Glaim पार देंगे और बीच में रखेंगे जीरो रखेंगे यह की मुलवें दूपर है बीच में है अब इसको बात रहेंगा कि एक दो तीम चार पाच तो तीम चार पाच इसको हम लगता है a1 यह जाएगा a2 a3 यह जाएगा a4 a5 इसको लेंगे छुट इसको लाते हम लग b1 b2 b3 b4 b5 और जो हमारे इसके मुल रेंद्व यानिके जीरो के आगे वाली जो भी हमारी संख्याय होगी और जो जीरो के पीछे वाली संख्याय होगी हम लोग क्या होगी इरिनात्मक संख्याय होगी यहना कि नेगेटिव है लो जीरो होगी और इसे हमारे होगी पोजेटिव हैं लोग कहलाएंगी अब रहा हम लोग का जीरो अब जीरो क्या है जी तो जीरो क्या है जीरो नौ तो धनातमक होता है, धनातमक होता है, और नहीं और नहीं दिनातमक होता है. आप देखिए अगा यहां लोग इसको देखनाँ चाहें तो फूर्णांक तेनmost होगा यह हो जाएगा धनात्माग क्पुर्णांक दूसरा मोरे ऑससे नefit तोदेखिए अबात करते हैं तो तो सुनिय ना तो ध्वन पूर्णांक है और नहीं पूर्णांक है अगर हम लोग देखना चाहें कि सुनिय इसके अनुसार हमें यह देखने को मिलता है कि सुनिय को मध्य में क्यों रखा जाता है तो सुनिय मध्य सुनिय को मध्य में इसलिए रखा जाता है कि वह यह जो है न करता है इसलिए हम लोग जो सुन बीच में विवस्तित कर देते हैं ठт्रणातमक पुरणाऑ家 कि See का एक्षल – तो ऑच्छी तरह से होता है ऑजिरो और नहीं थ्यात्मक क्फुर्णाक होता है तो हम लोग ने इसमें क्या देख़े है हम लोग कि जो इसमें पुर्णांग जो तोड़ते हैं पुर्णांक हो जाएगा रिश्चिन 완성 Все links भीच की दूरी थो ओर वन्ismo k्या होने ङालों का ओर एक एंटीय को प chief के बराबर ओर एकिने में चाहिए 고 स्वी यह गोसा चाहिए रोड़ार वर घुरिया है वैंगे स्योंत्त वाप एक जै नेंट स्वार्थ यह एक टू एक भीच जोड़ी है और जो एट भीच के दूरी है जो एफॉर एफाइब के बराबर है इसी परकार समाने जो बीच अगे लेक्ट आफी के